हेलो फ्रेंड्स मैं आपकी दोस्त नायरा आपको स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हेल्द इस वेल्थ पर दोस्त आपने अक्सर देखा होगा कि कई लोग कहते हैं जब हमाई तचा से नमी गुम हो जाती है तो तचा के अंतर नमी बरकरार रखने के लिए हमें मौस्चराइजर का प्रयोग करना चाहिए क्योंकि मौस्चराइजर का प्रयोग करने से हमारी बोड़ी को मौस्चराइजिंग मिलता है या फिर मौस्चराइजेशन मिलता है आई ही जानते हैं कि अगर हम मॉस्चराइजिंग करते हैं अपनी तुचा पर तो वो हमाई तुचा की मदद कैसे करती है पॉइंट नमबर वन अगर आप अपनी तुचा पर मॉस्चिराइजेशन करते हैं या फिर मॉस्चिराइजर का प्रयोग करते हैं तो यह आपकी तुचा को नमी प्रदाम करता है कई बार सर्दियों के मॉस्चिराइजर का प्रयोग करना बहुत जरूरी है यह हमाई तुचा में मॉस्चिराइजर को लॉग करता है और हमाई तुचा को चमकदार बनाता है टिप नमबर टू अगर हम मॉस्चिराइजर का प्रयोग करते हैं तो हमें किसी और चीज़ का प्रयोग करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है क्योंकि बाकी किसी और चीज़ के अंदर रसायन या फिर केमिकल की मातरा ज्यादा होती है और वो हमाई तुचा को डैमेज भी कर सकते हैं इसलिए मॉस्चिराइज का इस्तेमाल करना हमारे लिए ज्यादा बहतर है टिप नमबर थ्री जुरियों को दूर करने के लिए भी मॉस्चिराइजिंग करना बहुत जरूरी है यह हमाई तुचा को नमी देती है और तुचा के कॉलिजन को अंदर से बूस्ट करती है जिसकी वज़े से जुरियां काफी हद तक हलकी पड़ जाती है सो दोस्तों देखा आपने केस तरीके से मॉस्चिराइजिंग करने के वज़े से हमाई तुचा को मदद मिलती है इसलिए ऐसा ही प्रयोग करके अपनी तुचा की हेल्प करते रहे ताकि आपकी तुचा हमेशा और सालों साथ तक जमा दिखाई दे मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सब्सक्राइब कीजिए तब तक मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ